उसके अलाबा जो है और क्या चीज़े जो दिल को सकुन देती है तो ये चीज़े हैं कि तकदीर पर इमान ये दिल को सकुन देगा तकदीर पर इमान ये दिल को सकुन देता है तकदीर क्या है कि जो लिखा है वो होना है वो होगा ही इंसान आने वाले वक्त से परिशान देता कि नोकरी मिलेगी की नहीं मिलेगी इतना पढ़ तो रहा हूं मैं मिलेगी की नहीं मिलेगी नोकरी तिजारत मेरी चलेगी की चलेगी की नहीं मैं डालने कोशिश तो कर रहा हूं इसमें लाखों रुपय लगा रहा हूं इतनी महींगी दुकान ले ली इतना सामान मैंने भर द अगे वना किया है। deport उस्वक्त है। आँगें होता हुशा नistasख, टो यह सकती है, तính तो यह दिल को ऊंशा तयुम हो गया तो भूम है, करजहीं लिभी ने पेजहाँबार litri तो नहीं तो ये तकदीर पर इमान नहीं तकदीर जितनी लिखी है वितनी इसको लिए तो एक छीक में आदमी मर जाता है वो कोई आदमी बीमार पढ़ा है 20 साल से पढ़ा है 20 साल पर तो जिंदा रहता है तो ये तकदीर पर इमान उसका पुकता होना चाहिए तो फिर उसके दिल को सुकुन मिलेगा तो इन सब में नहीं तो इस सब के अंदर वो पढ़ा रहेगा जो हो गया जो आने वाला उसमें पढ़ा रहेगा तो उसका आने वाला सुकुन उसका खतम हो जाएगा उसका सुकुन उसका चला जाएगा तो कल की वज़े से वो आज को खराब ना करे हाल के अंदर, हाल में जीए कि अभी क्या है, कल वो ना हो अभी तो खालू, अभी जो है उसके करो कल की क्यों फिकर करना, महीने भर बाद की क्यों फिकर करना तो हाल में उसको जीना है उसको हाल के अंदर जीना है तो इनसान को चाहिए को तकदीर पर यकिन रखे कि बिमारी है उसको तो दवाई उसको ठीक अब वो दवाई खा भी रहा है उससे ठीक होंगा कि नहीं होंगा या कोई आदमी इसे भी होते है तो पूरी कोशिस उसने की लेकिन तगदी यकिन अपर रखना है दाना बिमार होगिया तो यह नहीं के वह रकिन रेक्र बेड़ जाए तो यह सब यकिन नहीं रखना है यह भी जो खिलाफ है चिरियत के आदमी इत्ता है कि इनके बिमार हो गे अल्ला इंटीक करे रहा हला कि सहाबा जैसे कई थे भी लेकिन ये नहीं अल्ला के रसलूम को दिलाज करवाया है सुन्नत हमको यहीं मिलती है तो ये अजबार हमको करना है लेकिन एतिमाद से परला पर रहती है वो तकदीर पर हमकर है तकदीर में जो लिखा वो होना है नहीं तो आदमी इसकी पूरी कोशिश करें यह अकीन तकदीर पर रखें नहीं कि बार बार इसके गाड़ी चला रहा गिर गया तो तो कभी गाड़ी चला पाएगा लगता है तो डाक्टर के पास जाग रहा है तो मैं जो यह इसा लगता है शात्मूर पर गिर रही है मुझे इसा लगता है मैं खड़े में गिर रहा हूँ क्यों वेकि इन चीजिए को सोच कर अपने उपर हावी कर लिया और एक बीमार इसने पाल लिए तो इस सब चीजे तो उसके अंदर तो उसको क्या होना चाहिए कि तकदीर पर इमान होना चाहिए कि कुछ नहीं हो सकता है यह हो रहा है तो यह तकदीर में मेरे लिखा है पुर यह होना ही है और अल्ला नहीं लिखा है तो बेतरी के लिए लिखा होगा मेरे लिए तो तक्दीर पर उसका इमान होना चाहिए बीमारी है उसके पास में और अगर तक्दीर पर इमान नहीं कितने ही उसके तुम अजबाब कितने ही कर लो दुनिया के सारे के सारे डॉक्टर है मुझे लग रहा है कि मैं इसी में मर जाओंगा वो डाक्टर नहीं ढूंडा जिसके हाथ में अल्ला ने शिफा लेकिए लेकिन आदमी को एक आदमी मिलता है बोले क्या हो बले यह परेशानी बले यह पुडिया खाओ पुडिया खाता ठीक हो जागा दुनिया के बड़े बड डाक्टर नहीं कर सके पुडिया ने काम कर दिया क्यों अल्ला ने तुमारे लिए तकदीर में लिखा था कि इस पुडिया खाने से इलाज होगा तुमारा तो तकदीर पर उसका यकिन होना चाहिए कि अल्ला ने अगर लिख दिया तो मैं ठीक होंगा नहीं तो फिर मैं इसी तो इनसान जो है खुद को भूल जाता है तो तकदीर पर यकीन होना चाहिए तो जो होना है वो गाहिए मरना है मैं मरूँगा ही दी तो आदमी नहीं मरने के चक्कर आदमी इसे ही मर जाता है तो दर डर के जीना उसकी आने वाले वक्त खराब कर देता है कई लोगे देखे एक वाग्या आया तो मेरे सामने की एक मजदूर काम कर रहा था वे बावडी खुदा ही हो रही तो वो गया वहापर उसने कपड़े उतार की एक खोधी उसके अंदर उसने डाला कपड़े उसके वाँ पर रखे और जैसे इसको क्या हुआ कि उसके हाथ पर कुछ लगया खून निकलने लगा उसको उसको उस वक्त मालूँ नहीं पड़ा तो उससे अटेक से मर गया हूँ, दिन बड़ से नहीं मरा, खाली हो सोच के मर गया के सामने काट, तो आदमी सोच से मर जाता है, कभी-कभी सोच से ही मर जाता है, तो हमको क्या है एत्माद, डर-डर के अगर तो जिंदगी हमारी खराब हो जाती है, फिर नहीं तो हमारा कोशिश करना है, लेकिन कोशिश को रब नहीं बनाना है, हमारी कोशिश को रब नहीं बनाना है, यकीर रखना है, अल्ला के अपर, अल्ला ने कुरान में क्या फरमाया, कि नभी कहो, कि हमें जब तक कोई तकलिव नहीं पोच सकती, जब तक कि अल्ला ने हमारी तक्दिर में लिखे ना दी हो, तक तक आफ तक कोई आपको नहीं मिलेगी, तो हम देखें, जब तक अल्ला ने नहीं लिखा, तो तकलिफ पहुची नहीं नहीं, वो शिफा मिलने ही नहीं है अगर अल्ला ने नहीं लिखी, क्योंकि देखें कोई कितना ही खतरना काम करें लेकिन उसके बाद भी देखें बच जाता है हम क्या सोस्ते हम तो कुदने में डरते हैं लोग उपर से एरोपलेन से नीचे कुदते है अब वो नहीं खुला एक गठान की बात है गठान के अंदा हो पेराशूट के साथ में कुदरा है नीच खुला तो मर जाए लेकिन वो भी कूद जाता है अल्ला ना उसकी जिन्दकी बाकी रखी है तो खुलता है वो कितने लोग मरते हैं उसका में वहाँ से भी लोग करते हैं कोई नदी में कुद्रा पेरों में से बांद कर तो तकदिर पर भी यकिन होना चाहिए क्योंकि हम देखें कि खालिद बिन वली कितनी जंगें उन्होंने लड़ी है सिफु उल्ला कहा, अल्ला की तलवार अल्ला की रसलों का किताब दिया कि अल्ला की तलवार है, इतनी जंगें उन्होंने लड़ी और इतने कम-कम वो बड़ी-बड़ी फोजों के अंदर घुज जाते थे तीस-तीस लोगों के लिए के हजारों के अंदर घुज जाते थे, लेकिन कभी कुछ नहीं हुआ और कोई किसी जंग के अंदर उनको वफात नहीं हुँ, शहीद नहीं हुए, वफात का हुँ है उनकी विह बिस्तर पर विफात पाई जबकि वो इतना जंग लड़ी उन्होंने इतनी जंगें लड़ी इतनी जदा कि सहावाने जंग नहीं लड़ी क्योंकि तकदीर पर लिखी नहीं थी, शादत नहीं लिखी थी तो उनकी वफात बिस्तर पर हुए तो कोशिश करें लेकिन यकीन अल्ला पर तकदीर ऐसा concept है कि इंसान अगर इस पर यकीन कर ले तो कभी इंसान दुनिया के अंदर खुदकुशी नहीं करेगा तकदीर पर यकीन करेगा तो कभी इंसान दुनिया के अंदर खुदकुशी नहीं करेगा तो तकदीर पर एत्वान होगा तो ये भी दिल को सुकून देता है